Mumbai Trans Harbour Link शुरू हो चुका है और अब coastal road की बारी है। Mumbai की नई पहचान बनने जा रहा coastal road 84% बन चुका है और जल्दी इसे शुरू करने की तैयारी है। तकरीबन 14,000 करोड़ रुपए की लागत से बन रहा ये पहला फेज coastal road का यहाँ वर्ली से Marine Drive तक जाएगा, जिसमें ज़मीन के नीचे सुरंग है, समंदर पाट कर सड़क है और पुल है। तो आइए चलते हैं इस coastal road के सफ़र पर, देखते हैं कि कितना पूरा हो चुका है और क्या क्या है इसमें सुविधाएं। पहले फेज में जो शुरुआत होगी वो होगी सिर्फ वर्ली से Marine Drive तक जाने की, यानी अभी हम वर्ली पर हैं और यहाँ से जो है कि इस coastal road पर आ जा सकता है, या फिर जो लोग बांद्रा से इस वर्ली सीलिंग से वर्ली आ रहे हैं वो भी आगे से आकर यहाँ से इसके ज़रिए coastal road पर आ सकते हैं। और यहाँ से एक इंटरचेंज ये वर्ली है, दूसरा हाजी अली है और तीसरा अमरसन है और उसके बाद प्रियदर्शनी पार्क है जहाँ से सुरंग की शुरुआत होती है। Mumbai के पश्चिमी समुद्र किनारे पर बन रहे इस coastal road का सभी को बेसब्री से इंतजार है। इसके बन जाने से वर्ली से लेकर Marine Drive तक की दूरी सिर्फ 8 मिनट में तय हो जाएगी, जबकि वर्तमान सड़क से जाते हैं तो 30 मिनट से 40 मिनट लग जाता है। यानी 74% समय की बचत होगी और 34% ईंधन की भी। और सबसे खास बात कि कोई टोल नहीं भरना होगा। Coastal road सिर्फ रोड ही नहीं है, बल्कि एक तरह से मनोरंजन का साधन भी होगा आम मुंबईकरों के लिए, क्योंकि शहर में जगह बहुत कम है। तो लोग जिस तरह से Marine Drive जाते हैं वैसे ही और उससे भी सुंदर और उससे भी बड़ा Marine Drive एक तरह से यहाँ पे बनाया जा रहा है। तो कैसा होगा ये नया Marine Drive, हम जानते हैं coastal road के डेप्यूटी इंजीनियर विजय जोरे से। सर, ये सड़क coastal road जो बन रहा है, इसमें सड़क तो है ही, लोग आसानी से वर्ली से पहुंच जाएंगे Marine Drive या फिर वापस आ पाएंगे, लेकिन जो मनोरंजन के भी साधन बनाए जा रहे हैं, जो रिक्लेमेशन करके यानी कि समुद्र को पाट करके जो जगह बनाई जा रही है, वो क्या है और किस तरह से उसका इस्तेमाल होगा, क्या उसके पीछे का उद्देश्य है,
जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ। Coastal road में 10.5 किलोमीटर की जो रोड है लगभग Marine Drive से वर्ली को कनेक्ट करती है। Coastal road के रिक्लेमेशन के कारण coastal road के बाई ओर प्रोमोनाड की निर्माण की जा रही है और दाहिनी ओर लैंडस्केप क्षेत्र होगा। ये पूरा मिला के 70 हेक्टर का क्षेत्र होगा, जिसमें से 12.5 हेक्टर मतलब लगभग 7.5 किलोमीटर और 20 मीटर का जो प्रोमोनाड होगा और लैंडस्केप जो एरिया है ये कुल मिला के 70 हेक्टर का एरिया की हम निर्माण कर रहे हैं।
तो उसमें क्या क्या बना रहे हैं?
ये जो 70 हेक्टर्स का निर्माण किया जा रहा है, जिसमें लैंडस्केप जो एरिया है उसमें butterfly garden, amphitheatre, biodiversity park, उसके बाद वुडलैंड ग्रूव्स और काफ़ी सारे एक आइडेंटिटी प्लेस बनाई दी जाएगी, जो कि ग्रीन लैंडस्केप ही बना रहेगा।
तो ये जो प्रियदर्शनी पार्क से आप लोग रिक्लेमेशन जो ये कर रहे हैं, ये वर्ली सी तक, ये लगभग 7 किलोमीटर का हो रहा है।
हाँ जी हाँ, ये जो प्रोमोनाड है 7.5 किलोमीटर की लंबाई है और ये करीबन 10 मीटर से 20 मीटर तक की चौड़ाई है।
जी
तो इसका ये निर्माण है कि Mumbai में ग्रीन स्पेस या ओपन स्पेस की काफ़ी कम ये है, बट जो भी coastal road का निर्माण था और जिसके कारण ये जो जगह बनाई जा रही है, जिसके कारण लोगों को Marine Drive के जैसा एक दूसरा जो नई पहचान है Mumbai के, ये हम लोग
जी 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 जी
ये मतलब हम लोग एक निर्माण कर रहे हैं।
जी। मतलब नया Marine Drive उससे बड़ा और उससे सुंदर।
जी हाँ, ये लगभग Marine Drive से 2 गुना चौड़ाई में है और लगभग एक 2.5 गुना लंबाई में है।
जी हाँ।
तो ये नई आइडेंटिटी एक Mumbai की हो जाएगी अगले कुछ सालों में।
coastal road पर मैं वर्ली में हूँ और ये जिस तरह से एक मनोरंजन के लिए एक साधन और जगह दी जा रही है, वैसा ही एक साइकिलिंग ट्रैक भी यहाँ पर बनाया गया है। और ये जो साइकिलिंग ट्रैक है ये पूरे 7.5 किलोमीटर यानी कि प्रियदर्शनी पार्क जहाँ से सुरंग खत्म होगी वहाँ से लेकर वर्ली तक ये बनेगी। इसके लिए खास मटेरियल का इस्तेमाल किया गया है और इस पे लोग साइकिल आराम से चला सकते हैं। वर्ली से हाजी अली होते हुए अब हम अमरसन इंटरचेंज के पास आ गए हैं और ये देखिए सामने एक इंटरचेंज है। यहाँ से चाहे तो इस coastal road पर आया जा सकता है या फिर बाहर निकला जा सकता है। और सामने हमें दिखाई पड़ रहा है प्रियदर्शनी, जहाँ से कि सुरंग की शुरुआत होती है। ये हम ऊपर फ्लाईओवर पे हैं और ये देखिए इस तरफ जो आप देख रहे हैं वर्ली से शुरुआत हुई है इस coastal road की, बीच में हाजी अली का इंटरचेंज है और ये coastal road सीधे यहाँ से इस तरफ आ रहा है, जो यहाँ से सीधे इस तरफ जाएगा प्रियदर्शनी पार्क, यानी कि जहाँ से सुरंग की शुरुआत होगी। ये जो लगभग 7.5 किलोमीटर की जो दूरी है, जिसे कि समंदर को पाट कर सड़क बनाई गई है, coastal road बनाया गया है, इसमें कई अंडरपास हैं लोगों के लिए और कई सुविधाएं हैं। क्या क्या हैं और किस तरह की पूरी रचना है ये हम समझते हैं। एग्जीक्यूटिव इंजीनियर हैं हमारे साथ, हम उनसे बात करते हैं। सर, आपका नाम बता दीजिए।
Chandrakant Kadam, executive engineer, coastal road.
ji Ji sir, बताइए कि क्या क्या यहाँ पर बनाया गया 7 किलोमीटर के स्टेज पर।
अभी देखिए, ये जो टोटल जो coastal road का लेंथ है वो 10.58 किलोमीटर है।
जी
उसमें कई तरह के मतलब रिक्लेमेशन के ऊपर रोड है, ब्रिज है, फिर टनल पोर्शन है, तो सब तरीके के काम है।
जी जी
अभी उसमें रोड में और हम लोग का जो सी साइड में जो प्रोबेनेड है उसमें क्रॉस करने के लिए 16 नंबर सब हम लोगों ने पब्लिक अंडरपास रखे हैं, तो उसमें से पब्लिक समझो पास करके प्रोमिनेंट साइड सी साइड में आ सकती है, ये किया है। और जो भी बाद में समझो अभी हम लोग ने coastal road के ऊपर 3 जगह पर इंटरचेंजेस दिए। एक तो वर्ली में हो गया, दूसरा हाजेली है और तीसरा जो अभी अभी खड़े अपन लोग एमरसन पे है। तो उसमें समझो coastal road से जो ट्रैफिक आ जाएगा, अभी समझो उसको अपना भुलाभाई देसाई रोड पे बाहर निकलना है तो लेफ्ट टर्न मार के डायरेक्टली वो लोग भुलाभाई देसाई रोड एग्जिट कर सकते हैं। भुलाभाई देसाई रोड से समझो अभी टुवर्ड्स सीलिंग जाना है तो जो अपने खड़े जो है ब्रिज के ऊपर से उधर से आके वो लोग फिर लेफ्ट टर्न राइट टर्न लेके सीधा सीलिंग जा सकते हैं। और समझो जिसको किसको भी अभी बॉम्बे साइड जाना है, टुवर्ड्स नरीमन पॉइंट जाना है, तो भुलाभाई देसाई रोड से आके लेफ्ट टर्न लेके वो लोग नरीमन पॉइंट जा सकते हैं। और नरीमन पॉइंट से जो आया हुआ कोई भी रहेगा और उसको समझो भुलाभाई देसाई रोड पे जाना है तो वो लोग ब्रिज के नीचे से जाके फिर टर्न मार के ये जो साइड में जो ब्रिज दिख रहा है उससे वो लोग बाहर निकल सकते हैं।
तो ये अमरसन जंक्शन है जो बता रहे थे एग्जीक्यूटिव इंजीनियर चंद्रकांत जी कि कैसे और क्या क्या बना हुआ है। इस तरफ अगर हम अब देखें, चूँकि अभी जो पहले फेज की जो शुरुआत हो रही है वो वर्ली से Marine Drive की तरफ हो रही है, तो ये सुरंग है। ये सुरंग जैसे हम यहाँ से जाएंगे तो ये सुरंग सीधे मलाबार हिल होते हुए ना ज़मीन से तकरीबन 70 जो है कि मीटर नीचे से होते हुए Marine Drive जाएगी। और जो समय लगभग अभी 35 से 45 मिनट लगता है वर्ली से Marine Drive पहुंचने में, वो इस coastal road के ज़रिए सिर्फ 8 से 10 मिनट में तय किया जा सकेगा। Coastal road पर पुल और सड़क से होते हुए अब हम प्रियदर्शनी पार्क के पास यानी कि सुरंग के मुहाने तक आ गए हैं। अब यहाँ से Marine Drive तक हम इस सुरंग के जरिए जाएंगे। हम इस समय coastal road के सुरंग पर हैं जो कि प्रियदर्शनी पार्क से शुरू होकर Marine Drive तक जाती है। और हमारे साथ इस सुरंग के बारे में इसकी खासियत बताने के लिए हैं L&T के जो प्रोजेक्ट DGM हैं अनंत पद्मनाभन जी। सर, ये बताइए कि ये सुरंग जो है ये पहली सुरंग है अपनी तरह की भारत में जो कि समंदर के भी नीचे से जा रही है।
जी हाँ, ये पहली सुरंग है, समंदर के नीचे से जा रहा है और इससे इसका जो चौड़ाई है वो 12.2 मीटर का डायमीटर में बनाया गया है। वो भी पहली बार इंडिया में बनाया गया है। और ये एक पहला टनल है जिसमें वेंटिलेशन सिस्टम नेचुरल है, मतलब इसके अंदर कोई सक्शन सिस्टम नॉर्मली जो होता है वो इसके अंदर नहीं है। इसके अंदर एक नया वेंटिलेशन सिस्टम जिसमें हवा ब्लो करके इसके अंदर वेंटिलेशन प्रोवाइड किया गया है। इसका नाम है सकार्डो वेंटिलेशन। सकार्डो वेंटिलेशन ये पहली बार इंडिया में ही इसका इस्तेमाल किया गया है। और ये
इसमें सेफ्टी के लिए क्या क्या सावधानी रखी गई?
इसके ऊपर फायर बोर्ड्स लगाया गया है, जिसके वजह से कोई आग की दुर्घटना हो जाए तो भी इस टनल को कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा और बहुत ही जल्द इसको आग पर काबू पाया जाएगा। और ये फ्लड प्रूफ भी है। इसका मतलब है कि कोई पानी आपको टनल के अंदर आने की कोई गुंजाइश नहीं है, उस तरह से इसको डिज़ाइन किया गया है।
अच्छा, ये कुल कितनी लेन है?
ये टनल का जो गाड़ी चलाने के लिए 9.6 मीटर्स आपको मिल जाएगा। इसके अंदर 3 लेन्स आपको मिलेंगे ये टनल के अंदर, और
जी जी, ये तकरीबन 2 किलोमीटर लंबी ये जी की सुरंग है जी।
2.07 किलोमीटर्स ये टनल का लेंथ है, और बाकी जो कंपोनेंट है वो 1.3 है। टोटल 3.3 किलोमीटर्स इसका पूरा लंबाई है टनल एंड टू एंड।
तो अब इस मान लीजिए कि हम अभी मलाबार हिल के नीचे से हैं, गुजर रहे हैं अब, तो कितनी गहराई होगी?
अभी हम टनल मलबार हिल के नीचे 75 मीटर की गहराई है और 25 मीटर से लेके 75 मीटर तक की इसकी गहराई का रेंज है।
जी, मतलब 75 मीटर ज़मीन तक हम अंदर से जा रहे हैं अभी।
हाँ, इस वक्त हम टनल से बाहर निकल रहे हैं।
जी
आप यहाँ पीछे देखेंगे तो ये टनल का हिस्सा वहाँ पे ख़त्म हो गया।
जी, अच्छा
अभी हम कट एंड कवर में पहुँच गए हैं। इसके आगे आपको रैंप सेक्शन मिलेगा। टनल से हम बाहर निकल गए हैं, इस वक्त
अच्छा, अब हम सुरंग से बाहर निकल रहे हैं जी।
बाहर निकल गए, तकरीबन तकरीबन हम बाहर निकल गए हैं।
ये
इसमें सिर्फ 3 मिनट आपको लगेगा टनल का शुरू से टनल के ख़त्म होने तक।
अच्छा,
आपको 3 मिनट में आपको पूरा टनल का जो दूरी है वो आप तय कर सकते हैं।
और अगर वैसे हम आते तो लगभग 20 मिनट तो कम से कम लगता है किलोमीटर।
तो 20 मिनट लगता है आपको नेपेंसी से लेके आपको प्रिंसेस स्ट्रीट फ्लाईओवर तक आपको 20 मिनट ट्रैफिक में लगता है।
जी जी, आने
जो दूरी आप इस वक्त आप 3 मिनट में आप पूरी कर पा रहे हैं।
जी
आपको अभी टनल से बाहर का जो नज़ारा है वो भी दिख रहा है आपको, आगे से प्रिंसेस स्ट्रीट फ्लाईओवर भी आपको नज़र आ जाएगा।
जी, यानी बात करते करते ही हम जो है कि नेपियन सी से जी
बात करते करते इतने देर में आप 1-2 मिनट के अंदर अंदर आपने टनल से आप बाहर आ गए हैं। तो ये एक Mumbai वासियों के लिए एक बड़ी उपलब्धि होगी आगे चलकर। तो ये लोगों के लिए बहुत बड़ी सुविधा है ये ट्रैफिक से छुटकारा पाने का।
तो बिल्कुल Mumbai जी। ये क्या बनाया गया, ये टनल शेड जो है ये क्यों बनाया जाता है?
ये एक इसको कैनोपी बोलते हैं हम।
जी
सो ये एक फ्रेम स्ट्रक्चर है जिसके ऊपर प्रोटेक्टिव ग्लास है उसके ऊपर, और ये आपको बारिश का पानी से जो है ना टनल के एंट्री का जो हिस्सा है उससे आपको बचा के रखेगा।
जी, तो बात करते करते ही हम आ गए Marine Drive पर, सुरंग से देखिए बाहर भी आ गए। तो दौड़ती भागती Mumbai की जो सबसे बड़ी समस्या है वो है ट्रैफिक, और ये जो coastal road है ये जो है कि वर्ली से लेकर फ़िलहाल Marine Drive तक आपकी ट्रैफिक की समस्या से मुक्त करेगा। यानी कि जो एक सपना है ट्रैफिक मुक्त का, वो कहीं ना कहीं इस coastal road से पूरा होता हुआ दिखाई पड़ रहा है। Mumbai से कैमरामैन प्रवीण Sunil Singh, NDTV India के लिए।